हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं linear programming chapter 12 class 12th का क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं क्या है। Solve the following linear programming problem graphically. हमें एक यहाँ पे एक प्रॉब्लम दे रखी है, उसको हमें ग्राफिकली सोल्व आउट करना है। तो क्या है, मिनिमाइज करना है हमें z को, इक्वल टू क्या दे रखा है three x plus five y, और साथ में कंस्ट्रेंट क्या दे रखी है, कंडीशंस क्या है, x plus three y greater than equal to three होनी चाहिए और x plus y greater than equal to two, और साथ में हमें x y greater than equal to zero दे रखी है। तो देखो किस तरीके से करेंगे। सबसे पहले देखो हमें यहाँ पे फंक्शन क्या दे रखा है, z equal to three x plus five y, मतलब जिसको हमें मिनिमाइज करना है। कंस्ट्रेंट को इक्वलिटी में लेते हैं, क्या है x plus three y equal to three और x plus y equal to two. अब इनसे ग्रेटर वैल्यू कह रखी है यहाँ पे, greater than equal to three, greater than equal to two, तो यहाँ पे मिनिमम वैल्यू थ्री के इक्वल हो सकती है और यहाँ पे minimum value equal to two हो सकती है। यहाँ पे लेस देन का साइन होता तो मैक्सिमम वैल्यू लेते, यहाँ पे क्या हो सकती थी, जो भी हो सकती है, इसी ग्रेटर देन लेस देन के साइन को हटाएंगे और उसको इक्वल में ले लेंगे। इससे हमारी क्या आ जाएगी, एक बाउंड्री लाइन आ जाती है। अब देखो हमारे पास दो लाइन आ गई, इनको हमें ड्रॉ करना है अपने ग्राफ के ऊपर। तो इसके लिए हमें क्या बनानी पड़ेगी, यहाँ पे एक टेबल ड्रॉ करनी पड़ेगी। ये एक टेबल बना ली हमने, इसके अंदर हमारी वैल्यू आएंगी एक्स और वाई की, दो वैल्यूज लेंगे। यहाँ पे भी हम दो वैल्यू लेंगे एक्स और वाई की, इस तरीके से, ठीक है। सबसे पहले देखो यहाँ पे अगर मैं एक्स को जीरो पुट करता हूं तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, यहाँ पे वन। वाई को अगर जीरो पुट करता हूं तो एक्स की वैल्यू हो जाएगी थ्री। क्लियर है, आगे आ जाओ। इसके अंदर अगर मैं एक्स को जीरो पुट करता हूं तो वाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, y equal to two. Y को अगर जीरो पुट करता हूं तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, टू हो जाएगी। इतनी बात क्लियर हो गई या नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इसमें, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अपना ग्राफ प्लॉट करेंगे इसका। इस तरीके से हमने क्या कर लेना है, अपनी एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस को ड्रॉ कर लिया। अब देखो पॉइंट क्या है, zero comma one, x zero y one, ये हो गया एक्स जीरो वाई वन, कहां पे आ गया, ये पॉइंट आ गया हमारा। उसके बाद x three y zero, x three कहां पे है, ये रहा, तो ये पॉइंट आ गया। तो ये पॉइंट आ गए हमारे। इन दोनों पॉइंट्स को आपस में क्या कर लेंगे, हम ज्वाइन कर लेते हैं। तो यहाँ पे एक लाइन आ गई हमारे पास, ये लाइन आ गई, ठीक बात। आगे देखते हैं दूसरा क्या है, x plus y equal to two, इसमें एक्स जीरो वाई टू है, एक्स जीरो यहाँ पे हो गया, वाई टू ये रहा। दूसरा पॉइंट क्या है, two comma zero, x two y zero ये पॉइंट हो गया। इन दोनों पॉइंट्स को आपस में ज्वाइन कर लेते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ गया, ये इस तरीके से हमने इनको ज्वाइन कर लिया। बात क्लियर हो गई, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब इसके अंदर देखो हमें क्या दे रखा है, x plus three y greater than equal to three, ये वाली लाइन थी हमारी, x plus three y equal to three की लाइन थी। इससे ऊपर का रीजन, तो इससे ऊपर का रीजन कहाँ हो गया हमारा, ये वाला।
इस लाइन से ऊपर का रीजन हमने यहाँ पे लगा दिया। और फिर दूसरी लाइन कौन सी है हमारी बच्चों, x plus y greater than equal to 2, मतलब इस लाइन से ऊपर का रीजन, इससे ऊपर का रीजन ये वाला हो जाएगा। तो कॉमन रीजन कौन सा हुआ हमारा, ये देखो ध्यान से, ये वाला कॉमन रीजन हुआ हमारा जो मैंने यहाँ पे ड्रॉ कर दिया, देखो। और बाकी हमारा कॉमन रीजन नहीं आएगा, ये वाला रीजन आ गया यहां से और यहां तक। थोड़ा सा डार्क कर देते हैं जो कि दोनों ग्राफ के अंदर कॉमन आएगा। अब ये देखो ऊपर की तरफ जा रहा है, कहीं भी जाए तो ये क्या हो जाएगा हमारा, अनबाउंडेड रीजन हो जाएगा। कौन सा रीजन हो जाएगा, अनबाउंडेड, क्योंकि ऊपर तक इनफाइनाइट तक जा सकता है ये। इतनी बात क्लियर हो गई। अब यहां पे देखो ये पॉइंट पता है हमें, ये पॉइंट पता है। अब ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन चाहिए हमें, क्योंकि यहां पे भी तो हमारा देखो ग्राफ यहीं से हमारा डेविएट हो रहा है, तो ये पॉइंट भी चाहिए हमें। ये को, कौन सा पॉइंट था हमारा यहाँ पे, ये था हमारा जीरो कोमा टू, तो यहां पे लिख देंगे जीरो कोमा टू। और ये पॉइंट था हमारा, ये आ गया मेरा थ्री कोमा जीरो। और ये पॉइंट क्या होगा, उसके लिए हमें क्या करना है, इन दोनों लाइंस का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना है बच्चों। तो देखो क्या होगा, x plus three y equal to three था और x plus y equal to two है। इसको सिंप्लीफाई करो, माइनस माइनस ये कैंसिल आउट हो गया, थ्री वाई में से वाई गया two y is equal to three में से टू गया वन, तो वाई इज इक्वल टू क्या आ गया वन बाई टू। अब x की वैल्यू भी निकाल लेते हैं, तो यहाँ पे देखो x plus y equal to two किसी भी इक्वेशन में पुट करेंगे तो x plus one by two equal to two, और यहाँ से x की वैल्यू निकालेंगे, टू में से वन बाई टू गया तो थ्री बाई टू। तो ये जो पॉइंट आ गए हमारे, ये आ गए three by two comma one by two. अब हमारे पास पॉइंट आ गए हमारे unbounded region, unbounded region points are, यहां पे देखो इसको हम ए पॉइंट मान लेते हैं, इसको हम बी पॉइंट मान लेते हैं और इसको सी मान लेते हैं, कोई भी नाम दे सकते हो। ए के कोऑर्डिनेट क्या हमारे जीरो कोमा टू, इसके ऊपर अपना फंक्शन क्या है z is equal to three x plus five y. देखते हैं क्या वैल्यू देता है। एक्स की जगह जीरो पुट करना है तो थ्री मल्टीप्लाई जीरो प्लस में five multiply two, five to जा टेन आ गई। फिर हमें बी पॉइंट पे देखना है, बी के कोऑर्डिनेट थ्री बाई टू और वन बाई टू है, पुट करो तो z is equal to क्या हो जाएगा three into three by two plus में फाइव इंटू वन बाई टू, तो यहाँ पे थ्री थ्री जा नाइन बाई टू प्लस में फाइव बाई टू, तो ये कितना हो गया फोर्टीन बाई टू मतलब सेवन आ गया हमारे पास। उसके बाद सी पॉइंट क्या है हमारा थ्री कोमा जीरो, पुट कर लेते हैं भाई, तो z is equal to क्या हो जाएगा थ्री मल्टीप्लाई थ्री प्लस में five multiply zero is equal to क्या आ गया थ्री थ्री जा नाइन आ गया, नाइन प्लस जीरो हो जाएगा तो इज इक्वल टू किसके आ गया नाइन के आ गया। अब देखो हमें मिनिमाइज करना था बच्चों, मिनिमाइज करना है तो हमारी मिनिमम वैल्यू क्या आई है हमारी ये, यही तो है मिनिमम वैल्यू। तो यहाँ पे लिखेंगे हम minimum z is 7 at x equal to three by two and y equal to one by two. बस ये सॉल्यूशन हो गया इसका। समझ में आ गया, क्लियर है। ये कंडीशन ध्यान रखनी है, यहाँ पे कंस्ट्रेंट में ग्रेटर देन इक्वल टू है तो ऊपर की तरफ ग्राफ बनेगा दोनों का, और कॉमन रीजन देख लेंगे। अगर यहाँ पे लेस देन होता तो नीचे की तरफ होता, लेस देन का मतलब नीचे कम, ग्रेटर का मतलब ज्यादा। समझ में आ गई बात, क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए क्वेश्चन में। कोई भी प्रॉब्लम लगे आप स्क्रीनशॉट शेयर करके मुझसे पूछ सकते हैं, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.